पिछले लेसन में हमने जो डॉक्यूमेंट बनाया था, उसी को इस लेसन में हम कंटिन्यू करते हैं। किसी भी डॉक्यूमेंट की setting हम काम करते समय आसानी से बदल सकते हैं। प्रॉपर्टी बार में इस डॉक्यूमेंट की प्रॉपर्टीज़ हम देख रहे हैं। हम सबसे पहले इस डॉक्यूमेंट की साइज़ बदलते हैं। प्रॉपर्टी बार में पेज साइज़ इस टूल पर क्लिक कीजिए। पेज साइज़ के लिए इसमें कई प्रीसेट है। इस समय यह डॉक्यूमेंट लेटर साइज़ का है। हम इसे A4 इस साइज़ का बनाते हैं। A4 size का डायमेंशन यहाँ मिलीमीटर में दिख रहा है। डॉक्यूमेंट का ओरिएंटेशन पोर्ट्रेट हो या लैंडस्केप हो, ये आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। इस डॉक्यूमेंट का ओरिएंटेशन हम लैंडस्केप करेंगे। उसके लिए इस टूल पर क्लिक कीजिए। उसके बाद यहाँ ऑल पेजेस और करंट पेज ये दो ऑप्शंस है। फ़िलहाल यहाँ ऑल पेजेस ये ऑप्शन सिलेक्टेड है। जैसे कि हम जानते हैं Coral Draw में एक से ज़्यादा पेजेस होने वाले मैगजीन्स, बुक्स, ब्रोशर डिज़ाइन किए जा सकते हैं। ऑल पेजेस इस ऑप्शन से डॉक्यूमेंट में सभी पेजेस एक ही साइज़ के और एक ही ओरिएंटेशन वाले बन जाएँगे। आपको मैगजीन, बुक या ब्रोशर जैसा कोई डॉक्यूमेंट बनाना हो तो यहाँ ऑल पेजेस ये ऑप्शन सिलेक्ट कीजिए। अब मान लीजिए कि आप किसी एक क्लाइंट के लिए लोगो डिज़ाइनिंग, बिज़नेस कार्ड यानी visiting card, letter head, envelopes का डिज़ाइन बना रहे हैं। ऐसे काम में हर एक ग्राफिक का साइज़ और ओरिएंटेशन अलग अलग होगा। ऐसे काम करते समय करंट पेज ये ऑप्शन सिलेक्ट कीजिए। इससे आप एक ही डॉक्यूमेंट में अलग अलग साइज़ वाले और अलग अलग ओरिएंटेशन वाले पेजेस बना सकते हैं। आप एक पेज में लोगो बना सकते हैं। उस पेज का साइज़ अलग रखिए। उसी डॉक्यूमेंट के दूसरे पेज में लेटर हेड का डिज़ाइन बनाइए। उसके लिए आप अलग साइज़ का पेज बनाइए। तीसरे पेज में विजिटिंग कार्ड का डिज़ाइन बनाइए और उस पेज के लिए बिज़नेस कार्ड ये प्रीसेट सिलेक्ट कीजिए।
इस तरह से आप एक ही डॉक्यूमेंट में अलग अलग साइज़ के और अलग अलग ओरिएंटेशन वाले पेजेस बना सकते हैं। मगर उसके लिए आपको करंट पेज ये ऑप्शन सिलेक्ट करना पड़ेगा। प्रॉपर्टी बार में फ़िलहाल मिलीमीटर ये ऑप्शन सिलेक्टेड है। आप जिस यूनिट में काम करना चाहते हैं, वो यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। इस डॉक्यूमेंट के लिए हम इंचेस ये ऑप्शन सिलेक्ट करते हैं। इसलिए डॉक्यूमेंट की साइज़ अब इंचेस में दिखाई जा रही है। हम इस डॉक्यूमेंट के लिए अपनी साइज़ दे सकते हैं, जिसका कोई प्रीसेट नहीं है। डॉक्यूमेंट साइज़ के लिए इस फ़ील्ड में 8 और उसके नीचे 6 ये वैल्यू दीजिए। इस डॉक्यूमेंट का साइज़ अब 8 बाय 6 इंच हुआ है। प्रॉपर्टी बार में यहाँ नज डिस्टेंस और डुप्लीकेट डिस्टेंस ये ऑप्शंस है। इनका उपयोग ऑब्जेक्ट मूव और डुप्लीकेट करते समय किया जाता है। इनके बारे में हम आगे चलकर जानकारी लेंगे। Coral Draw में काम शुरू करने के लिए हम अब तैयार है। अगले लेसन में हम ग्राफिक डिज़ाइनिंग की पहली सीढ़ी पर कदम रखेंगे। मैं जानता हूँ कि Coral Draw सीखने के लिए और उसमें नए नए डिजाइन्स बनाने के लिए आप बड़े उत्सुक हैं, मगर हमें लंबी रेस जीतनी है। हमारी कंपटीशन किसी और से नहीं, बल्कि अपने आप से है। इसके लिए हम खरगोश के बजाय कछुए की चाल अपनाने वाले हैं। हमें स्टेप बाय स्टेप जाना होगा। रास्ते में पड़ने वाली हर चीज़ को हमें गौर से देखना पड़ेगा। Coral Draw में एक्सपर्ट बनने के लिए आपको मेहनत के साथ ही क्रिएटिव सोच को भी अपनाना पड़ेगा। आपको अपने आसपास की चीज़ों को नए नज़रिए से देखना पड़ेगा। Coral Draw में बनाए डिजाइन्स आपको अपने चारों ओर दिखाई देंगे। अखबार में, मैगजीन में, विज्ञापन में कहीं भी आप कोई भी डिज़ाइन देखेंगे तो वो कैसे बना होगा, उसमें रंगों का चुनाव कैसे और क्यों किया है, इसके बारे में सोचना शुरू कीजिए। अगर आपको कोई डिज़ाइन पसंद आया तो क्यों और नहीं आया तो भी क्यों, इसका विचार करना शुरू कीजिए। रचनात्मक सोच की यह पहली स्टेप है। ऐसे कई स्टेप्स चढ़कर हमें अपनी मंजिल तक पहुँचना है। इस लंबे सफ़र में swaym learn आपके साथ है ही। आप भी पूरी तरह से तैयार हो जाइए।